नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अमोकेव 625 टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, अमोकेव 625 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और अमोकेव टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि अमोकेव टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए अमोकेव 625 एक ब्रैंड नेम है, अमोकेव 625 टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, अमोकेव टैबलेट के अंदर सौल्ट कमपोजिशन अमोकसिसिलिन 500 mg और पोटैशियम क्लाविलैनिट 125 mg होता है, Amokav tablet एक एंटिबायोटिक दवा है. Amokav tablet का उप्योग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है. जैसे फेफरों में bacterial infection होने पर, pneumonia होने पर, खासी होने पर, पेट में infection होने पर, दातों या मसूडों में infection होने पर, जोडों या हड्डियों में infection होने पर, पेशाब में infection होने पर और कान नाग गले या तवचा पर infection होने पर डॉक्तर Amokav tablet को लेने की सला दे सकता है. इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर कोई घाव होने पर या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी डॉक्टर अमोकेव टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। शरीर में इंफेक्शन होने पर बुखार हो सकता है। इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्तर अमोकेव टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स है जिनमें आपका डॉक्तर अमोकेव टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Amokav Tablet की वज़ा से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Amokav Tablet की वज़ा से कुछ Side Effects हो सकते हैं, जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, बधजमी होना, त्वचा पर रैशेस होना, करेंगे की AmoCav tablet को कैसे लेना recommended होता है। AmoCav tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर AmoCav 625 tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते AmoCav tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इस से अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको AmoCav tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की AmoCav tablet को लेते समय क्या-क्या सावधा जानिया रखनी चाहिए। AmoCav tablet को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने AmoCav tablet को लेने की सला दी है। इसलिए आपको AmoCav Tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए. AmoCav Tablet viral infection होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है. अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए. क्योंकि लिवर और किड्नी की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में AmoCav Tablet की डोज घटानी पड़ सकती है. अगर किसी व्यक्ति को AmoCav Tablet का सेवन नहीं करना चाहिए. और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए. वैसे AmoCav Tablet, Pregnant महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है. और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी AmoCav Tablet का सेवन करना सुरक्षित है. इसलिए डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को AmoCav Tablet को लेने की सला दे सकता है. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना. चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका AmoCav Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके कुछ सकते हैं.